हेलो दोस्तों, Cooking Food With Smita में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी, स्वादिष्ट और डिलीशियस व्रत के लिए हलवा, जो बनाने में बहुत ही आसान और ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती और फटाफट से बनकर तैयार हो जाता। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने ये ले ली है एक गोल लौकी, जो बहुत ही सॉफ्ट और स्वादिष्ट होती है। आपके पास जैसी भी लौकी हो आप ले सकते हैं, बस सॉफ्ट होनी चाहिए। तो चलिए मैं इसको काट लेती हूँ। ये बड़ी लौकी है, इसलिए मैं इसमें से लगभग 700 ग्राम लौकी ले लूँगी और इसके सारे बीज निकाल लूँगी। अब मैंने इसके सारे बीज निकाल लिए हैं। अब मैं इसको छील कर कम से कम तीन चार बार पानी से धुल लूँगी। मैं इसको दो टुकड़ों में काटूंगी, जिससे जब मैं कद्दूकस करूं तो मुझे पकड़ने में आसानी रहे। अब मैंने सारी लौकी अपनी धुल ली है, तो चलिए कद्दूकस कर लेते हैं। अब मेरी सारी लौकी कद्दूकस हो चुकी है। अब मुझे इसे ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ना है, वरना ये काली पड़ जाएगी। तो चलिए अब मैं इसको बनाना शुरू करती हूँ। मुझे एक कढ़ाई में एक चम्मच घी ले लेना है। अब चलिए मैं इसमें अपनी सारी लौकी ऐड कर देती हूँ। लौकी को मुझे बहुत ही अच्छे से ऊपर नीचे करके चलाना है, जिससे घी मिक्स हो जाए और मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। जब घी अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसको चलाते रहें। जितना अच्छे से आप इसको भूनेंगे, हलवे का फ्लेवर उतना ही अच्छा आएगा। मुझे इसे कम से कम पाँच छः मिनट तक पकाना है। मुझे हलवे को बनाने के लिए दूध की ज़रूरत पड़ेगी, तो चलिए मैं एक तरफ दूध को गर्म करने रख देती हूँ। ये लगभग मैंने 400 ग्राम दूध लिया है, इसको मैं उबाल लेती हूँ। तब तक दूध उबल रहा है तो चलिए लौकी को देख लेती हूँ। लौकी को मुझे बहुत ही अच्छी तरह से अब मीडियम फ्लेम पर पकाना है, जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए और इसका सारा पानी ख़त्म हो जाए। अब लौकी थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। जब लौकी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो मैं इसमें डाल दूंगी आधा चम्मच इलायची पाउडर। आप इलायची पाउडर ज़रूर डालिएगा, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और आपका हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब मैं इलायची पाउडर को अच्छे से मिक्स कर दूंगी। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है।
अब मैं डाल दूंगी इसमें उबला हुआ दूध। दूध को उबाल कर ही डालिए, वरना लोगों की शिकायत रहती है कि जो जब उन्होंने लौकी का हलवा बनाया तो उनका हलवा फट गया। अगर आप उबाल कर दूध डालेंगी तो आपका हलवा कभी फटेगा नहीं और बहुत ही अच्छा और शाइनी हलवा बनके तैयार होगा। आपको इसी तरह से चलाते हुए जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए पकाना है। आप देख रहे हैं हलवा थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। अब मैं इसमें डालूंगी तीन चम्मच मावा। अगर आपके पास मावा नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर डाल सकती हैं। अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसमें चार चम्मच ताज़ी मलाई के भी डाल सकती हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं सारे मावे को अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और इसको इसी तरह से चलाती रहूँगी जब तक बहुत अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच भर के घी। घी डालने से हलवा बहुत ही शाइनी बन के तैयार होगा। मैंने अब इसमें डाली है डेढ़ सौ ग्राम चीनी। आप चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि चीनी इसमें अच्छे से मिल ना जाए। अब चीनी भी पानी छोड़ने लगी है। अब मुझे इसको तब तक पकाना है जब तक चीनी पूरी सूख ना जाए। अब मेरा हलवा गाढ़ा हो चुका है तो चलिए मैं इसमें डाल देती हूँ कुछ कटे हुए मेवे। तो मैंने काजू और बादाम काट के ले लिए हैं, आपको जो मेवा पसंद हो आप वो इसमें डाल सकती हैं। और इसी तरह से मुझे इसको अच्छे से चार से पाँच मिनट तक पकाना है जब तक इसका सारा दूध सूख ना जाए। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, व्रत में खाइएगा और खिलाइएगा। बहुत ही स्वादिष्ट हलवा लगता है ये। आप देख रहे हैं सारा दूध सूख चुका है। अब इसको एक दो बार चला के मैं प्लेट में निकाल लूँगी। देखा कितनी फटाफट से ये हलवा बनके तैयार हो गया। तो चलिए मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। कितना सिल्की, शाइनी और डिलीशियस हलवा बनके तैयार हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ कुछ कटे हुए मेवे, जिससे ये बहुत ही अच्छा दिखेगा, और डालूंगी केसर के कुछ धागे। इसी तरह से आप भी हलवा बनाइएगा, खाइएगा और खिलाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।